हेलो, नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है class24 पर। आप सभी लोग जानते हैं हमारा मैथ्स का प्रैक्टिस में चल रहा है और इसका जो टाइम है वो पाँच बजे से शाम को साढ़े छः बजे तक है। ठीक है, हो सकता है सात बजे तक भी हो जाए क्योंकि टाइम हमारा फिक्स है नहीं। क्लास का टाइम तो फिक्स है, पाँच बजे स्टार्ट हो जाती है, लेकिन कब ख़त्म हो जाती है इसका हमें फिक्स टाइम का पता है नहीं। क्लास नंबर है आज 54 है। क्लास का जो टाइमिंग है वो पाँच बजे से साढ़े छः बजे तक है। यह आपका मैथ्स का प्रैक्टिस बैच है। मैथ्स का मॉक टेस्ट नंबर है वो आज 54 है। ठीक है, कितना है? 54 है। यानी कि क्लास अगर 54 है तो मॉक टेस्ट भी 54 है। ये सभी एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। प्री और मेंस दोनों को हम लोग साथ में लेके चलते हैं। क्यों? क्योंकि जितने भी टॉपिक्स होते हैं प्री और मेंस में वो सभी टॉपिक्स हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं। बताओ सही है क्या? ठीक है, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए हम क्लास को शुरू करते हैं। और देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन, सभी बच्चों आप लोग नोटबुक और पेन साथ में रखना और सोल्व करने की सभी बच्चे कोशिश करना। Present age of Rama is 80% Aryan, present age 5 years, hence Aryan age become 120% of Rama. What is Rama's present age? Rama की जो रमा की वर्तमान आयु आर्यन की आयु का 80% है। एक रमा है यहाँ पर और एक कौन है? आर्यन है। रमा की वर्तमान आयु आर्यन की आयु का 80% है। आर्यन की आयु का 80% है। आर्यन 100 है, ठीक है, तो रमा कितना हो जाएगा? 80 हो जाएगा। ठीक है, रमा की वर्तमान आयु आर्यन की आयु का, आर्यन यदि 100 है तो रमा हो जाएगा 80। पाँच वर्ष बाद, चलिए पाँच वर्ष बाद इसमें भी पाँच ऐड कर देंगे और इसमें भी हम पाँच ऐड कर देंगे। पाँच वर्ष बाद आर्यन की आयु रमा की आयु की 120% हो जाती है। रमा की आयु की 120%। रमा यदि 100 है, 100 है, तो आर्यन कितना हो जाएगा? 120 हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर इनका रेशियो निकाल लेते हैं। अगर मैं इसको काटना चाहूँ 20 से तो ये 4 टाइम्स कटेगा और ये कट जाएगा 5 टाइम्स। यहाँ पर अगर मैं 20 से काटना चाहूँ तो ये 5 टाइम्स और ये कट जाएगा यहाँ पर 4 टाइम्स। ठीक है, यहाँ पर जो डिफरेंस है 4 और 5 यानी कि एक का डिफरेंस है। ठीक है, और यहाँ भी 4 और 5 में कितने का डिफरेंस है? एक का डिफरेंस है। सॉरी, यहाँ पर 100 पाँच बार और ये 120 कितनी बार कटेगा? 6 टाइम्स। ठीक है, अब देखो 5 और 6 में भी डिफरेंस एक का है और यहाँ पर चार और पाँच में भी डिफरेंस कितने का है, एक का है। तो हम कह सकते हैं क्या कि एक की वैल्यू है कितनी, तो आप कहेंगे एक की वैल्यू है कितनी है क्वेश्चन में, जितना एज का डिफरेंस है। कितने का डिफरेंस है यहाँ पर, पाँच है। यदि एक की वैल्यू पाँच है, आपसे किसके लिए पूछा है, रमा की वर्तमान आयु, तो रमा की वर्तमान आयु किससे मल्टीप्लाई कर दोगे आप लोग, पाँच से, तो कितना आ जाएगा, आप कहेंगे ट्वेंटी ईयर। और अगर ये यहाँ से आर्यन के लिए पूछे तो किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, पाँच से, तो एक की वैल्यू पाँच है तो पाँच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पच्चीस हो जाएगी। आपसे रमा की वर्तमान आयु पूछा है तो रमा की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, यहाँ पर ट्वेंटी ईयर हो जाएगी। ठीक है, समझ गए क्या सभी, किसी को कोई डाउट है? ठीक है, अब इसमें पाँच साल बाद में पूछे, जैसे आर्यन की पाँच साल बाद में, इसमें हम लोग पाँच ऐड कर देंगे। पाँच वर्ष पहले पूछे पाँच कम कर देंगे, आठ वर्ष पहले पूछे आठ वर्ष आ, कम कर देंगे। इन दोनों का डिफरेंस पूछे हम लोग दोनों का डिफरेंस निकालेंगे पच्चीस और बीस में। ठीक है, इन दोनों का सम पूछे तो इन दोनों का सम पच्चीस और बीस कितना हो जाएगा, पैंतालीस। ठीक है, ये पूछे कि इन दोनों का सम पाँच साल बाद में कितना होगा, दस साल बाद में, कुछ भी पूछे हम लोग यहाँ से सोल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिएगा क्वेश्चन है आपके सामने, x square minus three x plus one equal में जीरो है और आपसे पूछा गया x की पावर ट्वेल्व प्लस x की power eight minus one twenty three x की power seven minus one twenty three x cube आपसे पूछा गया। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि हम लोग एक छोड़ के इसको तो कंपेयर इससे करते हैं। ठीक है, ऐसे समझो ये x इसको एक छोड़ के एक इससे कंपेयर करते हैं और इसको किससे कंपेयर कर देंगे, इससे। ठीक है, तो x की पावर सेवन, x की पावर ट्वेल्व और यहाँ पर x की पावर सेवन, दोनों में से छोटा क्या है, तो आप कहेंगे x की पावर सेवन है। तो जो छोटा होता है हम लोग उसको कॉमन ले लेते हैं। तो इसमें कॉमन कितना आ जाएगा, आप कहेंगे x की पावर सेवन कॉमन आ जाएगा। ठीक है, x की पावर सेवन कहाँ से आया, ये x की पावर सेवन है और x की पावर ट्वेल्व है, इन दोनों में से मैंने कॉमन लिया तो कॉमन हमेशा छोटी वैल्यू आती है, ध्यान रखना। तो यहाँ पर मैंने क्या ले लिया, x की पावर सेवन यहाँ पर कॉमन ले ली। अब अंदर क्या बचा, यहाँ पर x की पावर ट्वेल्व है तो यहाँ पर हो जाएगा x की पावर फाइव। ठीक है, कितना हो जाएगा, x की पावर फाइव हो जाएगा। ठीक है, और माइनस के कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे माइनस हो जाएगा वन ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। बताओ सही है क्या? यहाँ पर ठीक है ना। चलो अब यहाँ पर फिर प्लस है, चलो यहाँ पर प्लस। अब यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर सेकंड में किससे बताओ, x, x की पावर एट कॉमन आएगी या फिर x की पावर क्यूब कॉमन आएगी? तो आप कहेंगे x की पावर, x की पावर क्यूब का x क्यूब कॉमन आ जाएगा। X क्यूब कॉमन आ गया, हमने x क्यूब कॉमन ले लिया ये, ठीक है। अब यहाँ पर x की पावर एट है, इससे कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पर x की पावर x क्यूब है और यहाँ पर x की पावर एट है, तो यहाँ पर क्या बचेगा, आप कहेंगे x की पावर फाइव बचेगा और माइनस के कितना बचेगा, आप कहेंगे वन ट्वेंटी थ्री बचेगा, ठीक है। चलो अब हमें यहाँ पर x की पावर फाइव चाहिए, यानी कि हमेशा आप लोग ध्यान रखना <clears throat> क्या ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर आपको x की पावर फाइव चाहिए और x की पावर फाइव आप लोग कैसे निकाल पाओगे, एक मिनट देखो x की पावर फाइव आप कैसे निकाल पाओगे, मैंने आपको समझा रखा था, पहले हम लोग इसको सोल्व करते हैं, ठीक है। ये आपको दिया गया एक्स स्क्वायर माइनस के थ्री एक्स और प्लस के वन और इक्वल में कितना है बेटा, जीरो है, ठीक है। हम इस इक्वेशन को पहले सोल्व कर रहे हैं, x square minus three x plus one और इक्वल में कितना हो जाएगा, जीरो। तो सभी बच्चे एक बात बताओ, अगर इस थ्री एक्स को मैं इधर ले आऊँ, ठीक है, तो इसको लिख सकता हूँ क्या कि एक्स स्क्वायर प्लस के वन और इक्वल में कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आ तो आप लोग सभी से अगर आप डिवाइड करोगे, मैंने आपको समझा रखा है, कई क्लास में सिखा भी रखा है कि यहाँ पर यदि आप x से डिवाइड कर दोगे, यहाँ भी x से डिवाइड कर दोगे और यहाँ भी x से डिवाइड कर दोगे, तो ये x है तो x कट जाएगा और यहाँ पर ये एक्स स्क्वायर है तो क्या बचेगा, यहाँ पर x प्लस के, यहाँ पर क्या बचेगा वन अपॉन एक्स और इक्वल में कितना है, थ्री है। हमें x की पावर फाइव चाहिए, तो x की पावर फाइव निकालने के लिए हम क्या करते हैं, x की पावर फाइव, ठीक है, यहाँ पर x की पावर फाइव प्लस के वन अपॉन एक्स की पावर फाइव कैसे निकालते हैं लिखो, ठीक है। तो आप कहेंगे x की पावर फाइव हम लोग ऐसे निकालते हैं, सबसे पहले तो हम इसका स्क्वायर करते हैं, यानी कि एक्स स्क्वायर प्लस के वन अपॉन एक्स स्क्वायर, ठीक है, और एक बार हम लोग क्यूब करते हैं, यानी कि एक्स क्यूब प्लस के वन अपॉन एक्स क्यूब, ठीक है, और माइनस के यानी कि x प्लस के वन करते हैं, x plus one upon x करते हैं। बताओ याद है क्या फाइव वाला फॉर्मूला? मैंने आपको पावर फाइव भी समझा रखा है, पावर सिक्स भी समझा रखा है, पावर सेवन भी समझा रखा है, ठीक है। तो यहाँ से x की पावर फाइव, अगर x plus one upon x three है तो x square plus one upon x square कितना हो जाएगा, छाप दो। तो आप कहेंगे तीन का तो स्क्वायर करते हैं और दो माइनस करते हैं, यानी कि सात आ जाएगा। X plus one upon x कुछ भी संख्या है और अगर हम उसका x square plus one upon x square करते हैं तो उस संख्या का तो स्क्वायर करते हैं और माइनस के दो करते हैं। मैंने क्या किया, इस तीन का तो स्क्वायर कर दिया नौ, और नौ में से दो हम माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर, सात आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर x cube plus one upon x cube कैसे निकालते हैं, तो आप कहेंगे उस संख्या का तो हम लोग क्यूब करते हैं और माइनस के तीन गुना करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से तीन का इसको तीन का क्यूब कितना हो जाएगा सत्ताईस, और सत्ताईस में तीन गुना माइनस तीन इंटू तीन नौ, तो सत्ताईस में से नौ जाएगा तो आप कहेंगे कितना आ जाएगा बेटा, अठारह आ जाएगा। अब देखो यहाँ पर हमें x की पावर फाइव चाहिए, तो यहाँ पर x स्क्वायर निकाल लिया हमने, ठीक है। यहाँ पर पुट कर दो x square plus one upon x square कितना है, सेवन है। यहाँ पर x cube plus one upon x cube कितना है, अठारह है, और माइनस के x plus one upon x, x plus one upon x कितना है, थ्री है। तो ये कितना हो जाएगा, अठारह को जब आप सात से मल्टीप्लाई करोगे तो देखो ये सात आठ छप्पन, ठीक है, और सात और पाँच कितना हो जाएगा, बारह। तो एक सौ छब्बीस में से तीन जाएगा तो ये आएगा एक सौ तीन आएगा। ये जो एक सौ तीन, एक सौ तेईस वैल्यू आई है ये किसकी आई है, ये आई है x की power five plus one upon x की पावर फाइव की, ठीक है। X की power five plus one upon x की पावर फाइव की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई है, एक सौ तेईस आ गई है। हमें कौन सी वैल्यू चाहिए, हमें x की पावर फाइव माइनस के वन ट्वेंटी थ्री। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर x की पावर फाइव देखना, यहाँ पर मैं कर सकता हूँ क्या कि ये x की पावर फाइव है, ठीक है, और ये जो वन ट्वेंटी थ्री है इसको इधर ले आता हूँ मैं, तो इधर का ये जो प्लस के वन अपॉन एक्स की पावर फाइव बची है ये इसको इक्वल में क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स की पावर फाइव हो जाएगा, यानी कि माइनस में, किसमें हो जाएगा बेटा, माइनस में हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पर माइनस में। अब यहाँ पर लिख सकते हैं क्या, कह सकते हैं क्या कि हमारे पास जो x की पावर फाइव माइनस के वन ट्वेंटी थ्री जो आया है इसके इक्वल में आया है माइनस के वन अपॉन में x की पावर फाइव, ठीक है। यहाँ पर क्या आया है इसके इक्वल में माइनस के वन अपॉन में x की पावर फाइव। ये तो बेटा समझाने में टाइम लग रहा है, ठीक है, लेकिन अगर आप खुद से एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो आप इजीली क्वेश्चन को कर पाएंगे।
चलो अब यहाँ से x की पावर सेवन है, यहाँ तो अंदर क्या है, x की power five minus one twenty three equal में क्या लिख सकता हूँ मैं, माइनस के वन अपॉन एक्स की पावर फाइव लिख सकता हूँ। तो यहाँ पर लिख सकता हूँ मैं वन अपॉन एक्स की पावर फाइव, ठीक है। यहाँ पर प्लस का, यहाँ पर क्या x की पावर क्यूब है और यहाँ से x की power five minus one twenty three equal में क्या लिख सकता हूँ, माइनस के वन अपॉन में x की पावर फाइव, माइनस के वन अपॉन में x की पावर फाइव। अब ध्यान से समझना, देखो यहाँ पर, यहाँ जो है x की पावर सेवन है और नीचे क्या है, x की पावर फाइव है। तो यहाँ पर क्या बचेगा, आप कहेंगे माइनस के एक्स स्क्वायर बचेगा। अगर मैं माइनस कॉमन ले लेता हूँ तो यहाँ पर क्या बचेगा, आप कहेंगे माइनस का एक्स स्क्वायर बचेगा, ठीक है, प्लस के यहाँ पर ये एक्स क्यूब है और नीचे वन अपॉन एक्स की पावर फाइव है, तो यहाँ पर क्या बचेगा, आप कहेंगे वन अपॉन एक्स स्क्वायर बचेगा, ठीक है। बस आपका क्वेश्चन सोल्व हो गया। और आप सभी जानते हैं x square plus one upon x square की वैल्यू है कितनी, सेवन है। तो यहाँ पर माइनस है और सेवन है, तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, आपका करेक्ट आंसर होगा ए। क्या समझ पाए हैं? ठीक है, सभी को गुड इवनिंग है भाई, ठीक है। ये आपको समझाने में टाइम लगा है, अदरवाइज आप क्वेश्चन को, अ, विद इन सेकेंड में कर पाएंगे, लेकिन कब, जब आप लोग समझ पाएंगे। जब आपको पता है x plus one upon x ये है, x square plus one upon x square mind में कैलकुलेशन करेंगे, क्यूब भी आपको पता है, ठीक है, डायरेक्ट कैलकुलेशन करके आप लोग यहाँ पर पहुँच जाएंगे। जब आप यहाँ पे पहुँचेंगे तो ये लिखने की आपको ज़रूरत है नहीं, डायरेक्ट आप सिर्फ ये भी नहीं लिखेंगे, ये लिखेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो ये क्वेश्चन मैंने आपको कल भी समझाया था ऐसा ही, ठीक है, आज वापस समझा रहा हूँ। A librarian purchased 50 story books for his library. एक लाइब्रेरियन अपनी लाइब्रेरी के लिए कहानी की पचास, पचास की किताबें खरीदता है, ठीक है। But he finds that he could get 14 books more by spending 76 more, so per book average becomes one less. लेकिन उसे पता है कि यदि वह 76 रुपये और खर्च करता है तो वह 14 किताबें और अधिक खरीद सकता है, जिससे प्रति किताब का जो औसत मूल्य है, एवरेज है, वो कितना हो जाता है, एक रुपये कम हो जाता है। तो आपसे पूछा गया the average price of each book he bought was, तो उसके द्वारा खरीदी गई प्रत्येक किताब का औसत मूल्य आपसे पूछा है।
मैंने आपको डेली समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि न्यू इनिंग्स, ठीक है, न्यू इनिंग्स का मतलब होता है न्यू बुक्स, कुछ भी आप लोग मान सकते हैं, नई कीमत मान सकते हैं, नई किताब मान सकते हैं, नई पारी मान सकते हैं, कुछ भी, ठीक है, ओके। और यहाँ पर लिखेंगे N into old average, N into old average, ठीक है, प्लस माइनस एवरेज चेंज, कितना एवरेज चेंज हुआ, ठीक है, और मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, टोटल इनिंग्स, टोटल इनिंग्स यानी कि टोटल कितनी बुक्स खरीद पाया वगैरह वगैरह, ठीक है। अब देखो अगर इसमें सोल्व करोगे ना, ऐसे अगर बेसिक से करोगे तो बहुत टाइम लगेगा भाई इसमें, लेकिन अगर आप ऐसे सोल्व करोगे तो आप इजीली कर पाओगे। देखो एक लाइब्रेरियन अपने लाइब्रेरी के लिए कहानी की पचास की किताबें खरीदता है, लेकिन उसे पता है कि वह कितने खर्च और करता है, सेवेंटी सिक्स। तो जो नया खर्चा है वो कितना हो गया है, आप कहेंगे सेवेंटी सिक्स हो गया, ठीक है। एन का मतलब होता है नया, कितने बंदे आए, कितने लोग आए, कितनी पारियां नहीं खेली, ठीक है। तो ये कह रहा है कि लेकिन उसे पता है कि वह सेवेंटी सिक्स रुपये और खर्च करता है तो वह चौदह किताबें और खरीद सकता है, यानी कि एन की वैल्यू है यहाँ पर कितना है, फोर्टीन है, ठीक है। ओल्ड एवरेज हमें निकालना है, उसको हम लोग एक्स मान लेंगे, यानी कि जो भी हमें निकालना है जिसकी भी वैल्यू हम उसको एक्स मान लेंगे, ठीक है। यहाँ पर प्लस माइनस एवरेज चेंज का मतलब है कि अगर एवरेज बढ़ेगा तो हम लोग प्लस करेंगे और अगर एवरेज घटेगा तो हम लोग माइनस करेंगे। यहाँ पर आपको दिया गया है कि औसत मूल्य एक रुपये कम हो जाता है, एवरेज यानी कि कम हो रहा है तो हम लोग करेंगे यहाँ पर माइनस, और कितना कम हो रहा है, एक रुपये कम हो रहा है, ठीक है। कितना कम हो रहा है बेटा, एक एक रुपये कम हो रहा है, ठीक है। अब जो है टोटल जो है वो कितना हो गया, टोटल बुक्स, तो आप कहेंगे पचास तो पहले खरीद रहा था और चौदह अभी, तो टोटल बुक्स कितनी हो गई, सिक्सटी फोर हो गई। ये तो आपको समझाने में टाइम लग रहा है, तो यहाँ पर देखो आप ये कितना हो जाएगा, आप कहेंगे फोर्टीन एक्स इक्वल में ये सेवेंटी सिक्स है और ये माइनस के सिक्सटी फोर है, दोनों ऐड हो जाएंगे तो सेवेंटी सिक्स और सिक्सटी फोर ये हो जाएगा वन फोर्टी। तो यदि फोर्टीन एक्स इक्वल में वन फोर्टी है तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप कहेंगे टेन, और यही आपसे पूछा गया, एक्स की वैल्यू तो पूछिए आपसे, ठीक है ना, कितना आ जाएगा टेन, आपके क्वेश्चन का एकदम सही जवाब होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है और ये क्वेश्चन है आपका रेडियन से, ठीक है। चलो सोल्व करो। देखो सबसे पहले तो ध्यान रखना, जो एंगल होता है यानी कि जो कोण होता है, ठीक है, कोण बराबर जो होता है वो होता है रेडियन, कोण बराबर जो होता है वो होता है आर्क अपॉन में आर्क अपॉन में रेडियस, आर्क अपॉन में रेडियस, यानी कि चाप अपॉन में क्या हो जाएगा, त्रिज्या हो जाएगा। ये फॉर्मूला है बेटा, ठीक है ना, ये फॉर्मूला है, यानी कि एंगल कोण बराबर जो होता है वो होता है चाप बटे त्रिज्या, या फिर चाप से हम लोग आर्क कहते हैं और रेडियस से हम लोग त्रिज्या कहते हैं, ठीक है। चलो यहाँ पर आपको दे रखा है find the angle in degree through through which a pendulum, pendulum है swings if its length is 105 centimetre and the tip describes arc of length 66 metre. देखिएगा ये एक पेंडुलम है, ठीक है, ये एक क्या है बेटा, पेंडुलम है, ओके। ये यहाँ से एक आर्क है और ये इसको यहाँ से एक पेंडुलम खींचा गया, ठीक है, इसको हिंदी में बोलते हैं दोलायमान, कुछ भी देख लो, ठीक है। यहाँ पर है वो थीटा बन जाएगा, रेडियस कितनी हो जाएगी 105 मीटर, 105 सेंटीमीटर, और ये भी कितनी हो जाएगी 105 सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ से आपको जो पेंडुलम की यानी कि आर्क की जो लेंथ दे रखी है वो दे रखी है यहाँ पर 66 दे रखा है, ठीक है। कितना दे रखा है 66 आपको यहाँ पर इसकी लेंथ दे रखा है, ठीक है। अब देखो बच्चे, यहाँ पर आपको क्या पूछा गया है, आपको चाप की लंबाई पूछी गई है, आपसे पूछा गया उसका माप डिग्री में बताना है। अब देखो ये जो है arc upon radian, arc upon में जो त्रिज्या है ये रेडियन में है, ठीक है। तो चलिए एंगल कोण, एंगल कोण है क्या, नहीं है, तो यहाँ से एंगल कोण बराबर क्या होता है, आप कहेंगे आर्क यानी कि चाप, चाप की लेंथ कितनी है, आप कहेंगे 66 अपॉन में रेडियस है कितनी, यानी कि रेडियस है यहाँ पर त्रिज्या है 105 है, लेकिन ये तो किस में आया है, रेडियन में, हमें किस में चाहिए, डिग्री में। तो डिग्री में के लिए हम लोग किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, 180 अपॉन में पाई से। तो 180 और पाई की वैल्यू क्या होती है, आप कहेंगे बाईस बटे सात होती है। तो चलिए यहाँ पर 22 और ये 7 पलट कर ऊपर आ जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ से इसको काट दो, तो ये कट जाएगा, 22 से कितनी बार कटेगा, तीन, थ्री टाइम्स, ठीक है। और ये कितने टाइम्स कटेगा, 3 से, तीन तीन नौ और पाँच तीन पंद्रह। सात से कितनी बार कटेगा, 5 टाइम्स, और ये 180 अपॉन में 5 है तो 180 कितने टाइम्स कटेगा 5 से, पाँच तीन पंद्रह और छः पंजे तीस। तो जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो आ जाएगा 36 डिग्री। कितना आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें जो टोटल स्टूडेंट्स है वो यहाँ पर मिस्टेक है, और जो टोटल स्टूडेंट है यहाँ पर टोटल जो स्टूडेंट्स है वो है यहाँ पर 300। कितना है बेटा, 300 टोटल स्टूडेंट्स है। चलो अब सोल्व करो, आंसर दो। देखिएगा क्वेश्चन है, if in section E, section E की बात की जा रही है, the ratio of the number of boys to the number of girls is three ratio four. यदि वर्ग ई में लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का अनुपात कितना है, थ्री रेशियो फोर है, then the ratio number of boys in section E to the number of girls in section C is. तो आपसे पूछा गया है तो वर्ग ई में लड़कों की संख्या और वर्ग सी में लड़कियों की संख्या के बीच का अनुपात आपको बताना है। चलो, यदि वर्ग ए ई में लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का अनुपात ये दे रखा है, ठीक है, तो सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे, जो ई वर्ग है यानी कि ई सेक्शन है उसमें पहले तो टोटल स्टूडेंट्स हम लोग निकालने वाले हैं, ठीक है। तो ई में जो टोटल स्टूडेंट्स होंगे वो कितने होंगे बेटा, तो ई में टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, 300 है, और परसेंटेज रेशियो है कितना ई में, तो आप कहेंगे 14% है। कितना है, 14% ही है ना, हाँ। तो यहाँ से जो टोटल स्टूडेंट्स आएंगे वो कितने आ जाएंगे, आप कहेंगे 42 आ जाएगा। कितने आ जाएंगे, 42 स्टूडेंट यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। यदि वर्ग ई में लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या, यहाँ पर बॉयज और जो गर्ल्स का रेशियो दे रखा है आपको वो कितना दे रखा है, थ्री रेशियो फोर दे रखा है, कोई दिक्कत है नहीं, थ्री रेशियो फोर दे रखा है। तो यहाँ पर ये जो 42 वैल्यू है ये किसकी है, आप कहेंगे 7 की, ठीक है। और हमें किसकी वैल्यू चाहिए, किस, यानी कि हमें जो रेशियो चाहिए तो वर्ग ई में लड़कों की संख्या, तो वर्ग ई में बॉयज कितने हैं, आप कहेंगे 3 से हम लोग इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, सात से छः बार। और यहाँ पर जो बॉयज आएंगे ई में, ई में जो बॉयज आ जाएंगे वो कितने आ जाएंगे बेटा, वो आ जाएंगे यहाँ पर एटीन। कितने आ जाएंगे, बॉयज आ जाएंगे यहाँ पर एटीन आ जाएंगे। ओके, तो यहाँ पर बॉयज एटीन एक ही में है, तो आप यहाँ से भी टिक कर सकते हो, ठीक है, यहाँ पर भी आप लोग टिक कर सकते हो, लेकिन मैं आपको कंप्लीट ही सिखा दे रहा हूँ। और यहाँ पर बोल रहा है तो वर्ग ई में लड़कों की संख्या, ठीक है, और वर्ग सी में लड़कियों की संख्या, वर्ग सी यानी कि सेक्शन सी देख लेते हैं अब। सेक्शन सी, सेक्शन सी में कितना है, उन्नीस परसेंट है, तो तीन सौ का उन्नीस परसेंट, तीन सौ का उन्नीस परसेंट कितना हो जाएगा, फिफ्टी सेवन हो जाएगा। तीन सौ का जो उन्नीस परसेंट है वो कितना हो जाएगा बेटा, फिफ्टी सेवन हो जाएगा। फिफ्टी सेवन में हमें इसमें गर्ल्स भी है और बॉयज भी है, ठीक है, हमें लड़कियां चाहिए, तो यहाँ पर हमें ये देखेंगे कि सेक्शन सी में जो बॉयज है वो कितने हैं, तो आप कहेंगे सेक्शन सी में जो बॉयज है वो है थर्टी फोर है। कितने हैं बेटा, थर्टी फोर है। यदि थर्टी फोर इसमें बॉयज है, ठीक है, तो गर्ल्स कितनी होगी, तो हम इसमें से थर्टी फोर माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। तो यहाँ से बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो आएगा वो कितना आ जाएगा, एटीन रेशियो ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। और ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर होगा बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर। देखो जो रिलेटिव स्पीड है, अगर सेम डायरेक्शन में दो गाड़ियां जा रही है, ठीक है, सेम डायरेक्शन में, तो उसमें रिलेटिव स्पीड यानी कि जो उनकी स्पीड है उन दोनों का हम लोग डिफरेंस लेते हैं। और यदि अपोजिट यानी कि एक तो इधर से इधर जा रही है और एक इधर से इधर जा रही है, ठीक है, तो इस कंडीशन में हम लोग जो रिलेटिव स्पीड यानी कि अपोजिट जा रहे हैं, विपरीत दिशा में जा रही है, तो उस कंडीशन में रिलेटिव स्पीड हम लोग ऐड करते हैं। ठीक है, चलो यहाँ पर दिया गया है distance between A and B is six hundred kilometre. यहाँ पर इसको ए मान लेते हैं और ये मान लेते हैं बी, और इन दोनों की जो बीच की डिस्टेंस है वो क्वेश्चन में है कितनी है, छह सौ किलोमीटर है। ठीक है, when they start moving towards each other they meet in twelve hours, और वे एक दूसरे को कब मिलते हैं, बारह घंटे में मिलते हैं। ठीक है, If A moved five hours after B then they meet in ten hours, और दोबारा कब मिलते हैं? दस घंटे बाद में। तो फाइंड their speed आपसे पूछा गया। देखिएगा सभी बच्चे, ए कोई ट्रेन है, ये एक्स किलोमीटर पर स्पीड की, पर किलोमीटर एक्स किलोमीटर पर घंटे की स्पीड है ये, ठीक है। और ये जो इसको आप लोग वाई किलोमीटर प्रति घंटे मान सकते हैं, ठीक है। इसको आप लोग इसकी जो स्पीड है वो एक्स किलोमीटर प्रति घंटे और यहाँ पर वाई किलोमीटर प्रति घंटे आप लोग इसको मान सकते हैं। ए और बी के दूसरे जब वे दोनों एक दूसरे की ओर चलते हैं, एक दूसरे की ओर कैसे, यानी कि ये तो इधर जा रहा है और ये इधर आ रहा है, ठीक है। और ये कब मिलते हैं, तो ये मिलते हैं बेटा बारह घंटे बाद में। तो हम कह सकते हैं क्या कि यहाँ पर जो रिलेटिव स्पीड होगी, रिलेटिव जो स्पीड होगी यानी कि x plus के y, वो कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे 600 में टाइम, अगर डिस्टेंस में टाइम का अगर हम लोग भाग दे देते हैं, ठीक है, टाइम से अगर हम डिवाइड कर देते हो तो स्पीड आ जाती है। तो यहाँ पर आ जाएगा 12 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 50 किलोमीटर पर आवर। कितना आ जाएगा, 50 किलोमीटर पर आवर। अब 50 किलोमीटर यहाँ पर x और y की वैल्यू यानी कि दोनों की स्पीड यानी कि 50 होनी चाहिए। क्या ये है क्या? नहीं है। क्या ये है? बिल्कुल है। ये भी है और ये नहीं है, ठीक है। यहाँ पर 35 और 15 ये भी है, ठीक है। तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन कटा अभी। चलिए हमें इसे पूरा ही सोल्व करना पड़ेगा। देखिएगा अब रिलेटिव स्पीड हमारे पास कितनी आ गई है, 50 किलोमीटर प्रति घंटे आ गई। चलो अब क्वेश्चन है, यदि ए बी के चलने के पाँच घंटे बाद चलना शुरू करता है, ठीक है, ए बी के पाँच घंटे बाद चलना शुरू करता है, ऐसे समझो वापस ये ए और ये बी है, ठीक है, इन दोनों की जो डिस्टेंस है वो कितनी है, आप कहेंगे 600 किलोमीटर है। कितनी है टोटल जो डिस्टेंस है वो कितनी है, यहाँ पर 600 किलोमीटर है, ठीक है, यहाँ पर 600 किलोमीटर है। इसको ऊपर लिखो थोड़ा। चलो अब ये क्या कह रहा है, ए बी के चलने के पाँच घंटे बाद चलना शुरू करता है, यानी कि ए यहाँ से चला है, बी उसके बाद चलना शुरू करता है, ठीक है, हमें नहीं पता कितने, लेकिन ये पाँच घंटे बाद चलना शुरू करता है, ठीक है। चलो तो मुझे सभी बच्चे एक बात बताओ, ए बी के चलने के पाँच घंटे बाद चलना शुरू करता है और दोनों कब मिलते हैं? दस घंटे में मिलेंगे। अगर दोनों दस घंटे में मिलेंगे तो सभी बच्चे एक बात बताओ, यहाँ पर ये जो स्पीड आएगी, ठीक है, यहाँ पर क्या 50 किलोमीटर 10 घंटे में कितना कवर कर लेगा? तो आप कहेंगे 500 किलोमीटर कवर कर लेगा। अगर एक घंटे में 50 किलोमीटर तो ये दोनों 10 घंटे बाद मिलेंगे, ठीक है, तो 10 घंटे में जो डिस्टेंस ए और बी के द्वारा जो कवर की जाएगी वो कितनी की जाएगी? आप कहेंगे 500 किलोमीटर। टोटल जो डिस्टेंस कवर करनी है वो कितनी करनी है? 600। तो यहाँ पर ये जो बी पाँच घंटे डिले हुआ है, यानी कि पाँच घंटे बाद चला है, ठीक है, तो ये कितनी डिस्टेंस कवर करेगा? आप कहेंगे 100 किलोमीटर। कितनी डिस्टेंस कवर करेगा? 100 किलोमीटर। अगर 100 किलोमीटर यहाँ पर कवर करेगा तो आप निकाल सकते हैं क्या स्पीड क्या होती है? आप कहेंगे डिस्टेंस अपॉन में टाइम। डिस्टेंस कितनी है? 100 किलोमीटर। टाइम कितना है? 5। तो आंसर कितना आ जाएगा? 20 किलोमीटर प्रति घंटे। ये किसकी स्पीड आई है? ये आ गई है यहाँ पर किसकी? Y की। यानी कि y की वैल्यू यहाँ पर कितनी आई है? Y की जो स्पीड है वो कितनी आ गई है? 20 किलोमीटर। और x plus Y की वैल्यू कितनी है? 50 है। तो 50 में से 20 माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा? 30 किलोमीटर। ठीक है, तो 30 और 20 आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा अच्छा था, समझने की आप कोशिश करेंगे तो अच्छे से आप लोग समझ पाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number eight, consider the following statement. The perimeter of a triangle is greater than the sum of its three medians. किसी त्रिभुज की परिमाप उसकी तीन माध्यिकाओं की योगफल से बड़ी होती है, बिल्कुल सही है। ठीक है, जो पेरीमीटर होता है वो मीडियन के योगफल से हमेशा बड़ा होता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखना। ठीक है, ये तो सही है। सेकंड क्या है? In any triangle ABC, if D is any point on BC, then AB BC CA greater than 2AD. किसी त्रिभुज ABC में यदि BC पर कोई बिंदु D है तो ये AB BC C, CA greater than होता है 2AD के। देख लेते हैं एक बार, यहाँ पर ये एक ट्रायंगल है और इसका नाम दिया गया A, इसका B और इसका नाम दिया गया है C। ठीक है, यहाँ पर एक पॉइंट डी, ठीक है। यहाँ पर ये बोल रहा है बीसी पर कोई बिंदु डी है, यहाँ पर मैंने कुछ भी मान लिया डी है। ओके, क्या आप सभी को पता है क्या, मैं आपको हमेशा सिखाने की कोशिश करता हूँ कि ट्रायंगल्स की दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होता है। ट्रायंगल्स की ती-, दो भुजाओं का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा होता है, ठीक है। तो आप हम लिख सकते हैं ए बी प्लस के ए बी प्लस के बी डी ग्रेटर देन होगा किससे, ए डी से, ठीक है। A B plus B D greater than किससे होगा, ए डी से। बताओ सही है क्या, ठीक है। और यहाँ से अगर मैं ए डी सी की बात करना चाहूँ तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पर हो जाएगा ए सी प्लस के D C C D greater than किससे होगा, ए डी से। ओके, तो यहाँ पर देखो ये हो जाएगा ए बी, ऐड कर दो इसको, यहाँ पर हो जाएगा ए सी और प्लस के, यहाँ पर सभी ध्यान से देखना, ये जो बी डी और सी डी है, ठीक है, बी डी प्लस के C D, B D plus के C D, B D plus C D को क्या मैं बी सी लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हैं। ग्रेटर देन किससे होगा, ए डी और ए डी, टू ए डी से। तो आपका सही जो जवाब है वो कौन सा हो जाएगा, बिल्कुल सही है, यानी कि बोथ ए फर्स्ट और सेकंड एकदम करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है height, speed and distance. Asha and Suman's mud forts have height 9 centimetre and 16 centimetre, they are 24 centimetre apart. How far are the fort tops from each other? Asha और सुमन द्वारा बनाए गए मिट्टी के किसी किलो की ऊंचाई 9 सेंटीमीटर और 16 सेंटीमीटर है, ठीक है। वे एक दूसरे से 24 मीटर की 24 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर है। उनके शीर्षों के बीच की दूरी आपसे पूछा गया। समझने की सभी बच्चे कोशिश कीजिएगा। देखो, आशा और सुमन ने दो किले बनाए हैं, ठीक है। यहाँ पर ये एक किला बनाया है, ठीक है, इसकी लेंथ है 9 सेंटीमीटर है।
एक जो केला यहाँ पर बनाया है और इसकी जो हाइट है बेटा वो आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है, 16 सेंटीमीटर आपको दे रखी है, ठीक है। और यहाँ से इन दोनों की जो बीच की डिस्टेंस दे रखी है ये दे रखी है इसने 24 सेंटीमीटर। यदि ये 24 सेंटीमीटर है तो ये भी 24 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। और अगर ये 9 है तो ये यहाँ से यहाँ तक भी कितनी हो जाएगी, 9 हो जाएगी। ये यहाँ से यहाँ तक 9 है और टोटल कितना है, 16 है। अगर ये टोटल 16 है, ये 9 है, तो ये कितना हो जाएगा, आप कहेंगे 7 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 7। और मैंने आपको समझा रखा है कि जो किला हो, खंबा हो, कुछ भी हो, टावर हो, वो हमेशा 90 डिग्री पर बनता है, ठीक है। तो आपसे ये वाली लेंथ पूछी गई है। अब सभी बच्चे एक बात बताओ, ये 24 का स्क्वायर प्लस के 7 का स्क्वायर, ये 90 डिग्री है, ठीक है। तो 90 डिग्री के सामने क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस या कर्ण। तो आंसर कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे यहाँ से आंसर आ जाएगा 25। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर दो मिट्टी के किले थे, एक की हाइट 9 सेंटीमीटर थी, दूसरे की हाइट 16 सेंटीमीटर थी, और इन दोनों के जो बीच की डिस्टेंस है वो कितनी है, 24 सेंटीमीटर। मैंने 24 सेंटीमीटर ली है यहाँ पर, तो अगर ये 9 सेंटीमीटर है तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये 9 है, टोटल 16 है, तो ये बचा कितना, 7। ये 7 है, ये 24 है, तो 7 का स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर क्या 25 का स्क्वायर होता है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। वह छोट, find out the least number which when divided by 15 24। देखो आपको दिया गया है यहाँ पर 15, फिर 24, फिर है यहाँ पर 32 और फिर है 45 है, ठीक है। और इनमें से जो रिमाइंडर बचता है, इसमें से 15 में 8 बचता है, इसमें जो रिमाइंडर बचता है वो 17, ठीक है। इसमें जो रिमाइंडर बचता है वो 25 और इसमें जो रिमाइंडर बचता है वो बचता है 38, ठीक है। तो 15 में से 8 जाएगा तो बचेगा 7, 24 में से 17 जाएगा बचेगा 7, थर्टी टू में से ट्वेंटी फाइव जाएगा, बचेगा सेवन, और फोर्टी फाइव में से थर्टी एट जाएगा, बचेगा सेवन, यानी कि सभी में रिमाइंडर सेवन बच रहा है। ठीक है, यानी कि हम कह सकते हैं जो भी डिवाइड होगा उसमें से अगर हम लोग सात माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगर हम लोग जो भी यहाँ पर आ, संख्या आएगी उसमें से अगर हम सात माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। बताओ सही है क्या? ठीक है, चलो तो आपको यहाँ पर एक तो यहाँ जो आपको दिया गया है फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव को आप लोग क्या लिख सकते हो? आप कहेंगे नाइन इंटू फाइव लिख सकते हैं। नाइन का डिविजिबिलिटी रूल आपको पता है क्या? नाइन का डिविजिबिलिटी रूल होता है यानी कि डिजिट सम अंकों का योग। ठीक है, और यहाँ पर पाँच यानी कि पाँच होना चाहिए। अगर पाँच होना चाहिए तो देखो इसमें अगर आप पाँच से भाग देंगे तो पूरा पूरा चला जाएगा, यानी कि ये आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि अगर पाँच से भाग देंगे तो हमारे पास जो रिमाइंडर है वो कितना आना चाहिए? थर्टी एट आना चाहिए। कितना आना चाहिए बेटा? थर्टी एट आना चाहिए जब हम लोग पैंतालीस से भाग देंगे तो। क्या इसमें रिमाइंडर आ सकता है थर्टी एट? नहीं आ सकता। क्या इसमें ये भी पाँच से पूरा पूरा भाग जा रहा है? ठीक है, ये पाँच से पूरा पूरा भाग नहीं जा रहा। और यहाँ पर आप देखोगे तो ये भी पाँच से पूरा पूरा भाग जा रहा है। ठीक है, तो ये आंसर नहीं होगा, आंसर कौन सा हो जाएगा? ये हो जाएगा। ठीक है, या फिर आप इसको ऐसे कर सकते हैं पंद्रह, चौबीस, बत्तीस और पैंतालीस, इसका जो एलसीएम आएगा वो आ जाएगा बेटा चौदह सौ चालीस। कितना आ जाएगा? चौदह सौ चालीस। और चौदह सौ चालीस में से जब आप लोग सेवन माइनस करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा? वन फोर डबल थ्री आपके क्वेश्चन का एकदम सही जवाब आएगा। ठीक है, ओके, और यहाँ पर पैंतालीस से भाग देने पर थर्टी एट, ठीक है, तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा? पाँच तीन आठ और तीन ग्यारह। ठीक है, चलो समझ आ गया क्या? या फिर आप देखो एक नाइन का डिविजिबिलिटी रूल भी चेक कर सकते हैं। जब आप इसको 45 से भाग दोगे, ठीक है, 45 को जब आप लोग भाग दोगे किससे दोगे? 38 से, यानी कि जब आप 9 से भाग दोगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा? आप कहेंगे दो रिमाइंडर बचेगा।
कितना बचेगा? अगर आप लोग 38 में 38 में आप लोग जब 9 से भाग दोगे तो कितना बचेगा? आप कहेंगे दो रिमाइंडर बचेगा। दो रिमाइंडर यहाँ पर तो देखो चार चार आठ और नौ, इसमें तो कंप्लीट जा रहा है, इसका मतलब ये नहीं होगा। यहाँ पर देखो चार पाँच और चार नौ और एक दस, इसमें एक रिमाइंडर बच रहा है, ये नहीं होगा। इसमें आप देखेंगे पाँच तीन आठ और तीन ग्यारह, इसमें दो रिमाइंडर बच रहा है और इसमें पाँच और एक छः, इसमें तो कुछ है ही नहीं। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। इस तरह से भी आप लोग कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, the length of three medians of a triangle are nine centimetre, twelve centimetre, fifteen centimetre, the area of the triangle is. देखो इसके मैं आपको दो मेथड सिखाने वाला हूँ, जितने भी तरीके हो सकते हैं मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर एक त्रिभुज की तीन माध्यिकाएं दी गई है। जब त्रिभुज की तीन माध्यिकाएं दी जाए, ठीक है, मीडियंस दी जाए, तो उसका जो एरिया का जो फॉर्मूला होता है वो होता है फोर अपॉन में थ्री और रूट में S M, S M minus one, S M minus के एम वन, ठीक है, एस एम माइनस के एम टू, और यहाँ पर हो जाएगा एस एम माइनस के एम थ्री हो जाएगा, ठीक है। चलो, और यहाँ पर जो एस एम की वैल्यू है, एस एम की वैल्यू हम लोग कैसे निकालते हैं? एस एम की वैल्यू निकालते हैं हम लोग M one median first, median second और मीडियन थर्ड, ठीक है, और किससे डिवाइड कर देते हैं? टू से। तो यहाँ से एस एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी? नौ बारह, नौ और बारह कितना हो जाएगा? नौ प्लस बारह और प्लस के पंद्रह, और डिवाइडेड किससे कर देंगे? दो से, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा? नौ और बारह इक्कीस और पंद्रह छत्तीस। तो यहाँ से कितना आ जाएगा? आप कहेंगे यहाँ पर आ जाएगा अठारह। एस एम की वैल्यू कितनी आ गई है यहाँ पर? अठारह आ गई है। कितनी आई है बेटा? अठारह। सही है क्या? एस एम की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी? अठारह आ जाएगी। चलिए इसमें पुट करते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा फोर अपॉन थ्री रूट में, ठीक है। यहाँ पर कितना आ जाएगा? एस एम कितना है? आप कहेंगे अठारह, और अठारह में से जब आप लोग एम वन माइनस करोगे, एम वन यानी कि मीडियन फर्स्ट, माध्यिका फर्स्ट, तो यहाँ पर आ जाएगा नौ, और अठारह में से नौ माइनस करोगे तो आएगा नौ, ठीक है। अठारह में से जब आप बारह माइनस करोगे तो आएगा छः, और यहाँ पर अठारह में से जब आप लोग पंद्रह माइनस करोगे तो आएगा थ्री, ठीक है।
चलो तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, फोर अपॉन थ्री आ जाएगा। और देखो यहाँ पर आप इसको मल्टीप्लाई मत किया करो, ठीक है ना, यहाँ पर आप लोग इसको मल्टीप्लाई मत किया करो, या तो इसको ब्रेक कर लो या फिर आप क्या कर सकते हैं, देखो ये 18 है और ये भी यहाँ पर 18 है, ठीक है। अब मैं इस रूट को हटा दे रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर इस रूट को हटा दे रहा हूँ। बाहर देखो क्या बचेगा, ये भी 18 है और ये भी 18 है, तो इसमें से 18 बाहर आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे ये जो 9 होता है ये किसका स्क्वायर होता है, आप कहेंगे 3 का स्क्वायर होता है, ठीक है। तो यहाँ से बाहर आ जाएगा 3, तो यहाँ से 3 से 3 कट जाएगा और 18 को जब आप 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा 72, ठीक है। ये वाला मेथड तो सभी में लगेगा ही लगेगा, ठीक है। लेकिन एक और मेथड है और वो क्या है, वो ट्रिपलेट वाला मेथड है। वो क्या है कि यदि दो मीडियन का सम तीसरे मीडियन के बराबर है स्क्वायर के, तो यहाँ पर देखो 9, 12 और 15, क्या 9 का स्क्वायर प्लस 12 का स्क्वायर इक्वल में 15 का स्क्वायर है क्या? आप कहेंगे बिल्कुल है। तो इसके लिए जो एक फॉर्मूला होता है वो होता है two upon three into median first into median second, यानी कि two upon three into median यानी कि माध्य का फर्स्ट इंटू माध्य का सेकेंड। तो यहाँ पर हो जाएगा टू अपॉन थ्री, माध्य का फर्स्ट कितनी है 9 है और माध्य का सेकंड कितनी है यहाँ पर 12 है, ठीक है। तो 3 से कितनी बार कटेगा, 3 बार, बारह तीन छत्तीस और दूनी कितना हो जाएगा 72, ठीक है। मैं आपको तरीके वो ही समझाता हूँ जो आप एग्जाम में कर सकते हैं, ठीक है। हर कुछ ही तरीका मैं आपको नहीं सिखाने की कोशिश करता हूँ। तो आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन है, ये प्रोबेबिलिटी का है। In a simultaneous throw of three coins, तीन सिक्कों को एक साथ उछालने पर, तीन सिक्के उछाल रहे हैं, इसका मतलब टू की पावर एन और एन की वैल्यू है कितनी यहाँ पर तीन, तो यहाँ पर दो की पावर तीन और यहाँ पर हो जाएगा आठ। कितने आउटकम्स आएंगे, आठ आउटकम्स आएंगे, ठीक है। सिक्के को कितनी बार, तीन सिक्कों को उछाला जा रहा है, तीन सिक्कों को उछाला जा रहा है, इसका मतलब टू की पावर एन होती है और एन की वैल्यू क्या है यहाँ पर तीन, तो यहाँ पर दो का क्यूब कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। अगर ये कहता है चार सिक्कों को उछाला जाता है तो चार इस चार सिक्कों के लिए यहाँ पर टू की पावर कितनी हो जाती, फोर। अगर पांच सिक्कों को उछाला जाता है तो टू की पावर फाइव, छः सिक्कों को उछाला जाता है तो टू की पावर सिक्स, ठीक है।
तीन सिक्कों को एक साथ उछालने पर कम से कम दो, दो के क्या आना चाहिए, टेल्स आना चाहिए, यानी कि हेड आनी चाहिए। देखो यहाँ पर जो एट आउटकम्स आएंगे कम से कम, कम से कम है वो कितने होने चाहिए, दो भी हो सकते हैं और तीन भी हो सकते हैं। ठीक है, यानी कि कम से कम दो हो सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा तीन हो सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से, यहाँ से फर्स्ट आएगा वो या तो हेड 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 हो सकता है, या फिर हेड हेड टेल हो सकता है, या फिर हेड टेल और हेड हो सकता है। ठीक है, या फिर टेल और हेड और हेड हो सकता है। ठीक है, या फिर क्या हो सकता है, टेल टेल और टेल हो सकता है, या फिर टेल टेल हेड हो सकता है, या फिर टेल हेड और टेल हो सकता है, या फिर हेड टेल और टेल हो सकता है। ठीक है, ये इस तरह से टोटल जो है वो कितने आउटकम्स आते हैं, आठ आउटकम्स आएंगे। अब आठ आउटकम्स आएंगे तो मुझे सभी बच्चे एक बात बताओ, आपसे क्या पूछा गया, तीन सिक्कों को एक साथ उछालने पर कम से कम दो पट आए। ठीक है, दो हेड आए, तो दो हेड आए यानी कि किस में है, तो आप कहेंगे एक तो यहाँ पर है, एक दो एक दो एक दो और एक दो। ठीक है, तो ये कितने आउटकम्स में आए हैं, तो आप कहेंगे चार आउटकम्स में आएंगे। क्या और जगह आ रहे हैं क्या, दो टू टाइम्स हेड नहीं आ रहे। ठीक है, तो कितने बार आए, फोर टाइम्स, और टोटल कितने आउटकम्स में से, आठ में से, तो आंसर कितना आ जाएगा, एक बटे दो। और ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, सी आपके क्वेश्चन का सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, An article was sold at a certain price. Had it been sold at four five of that price, there would have been a loss of 10%. At what profit percentage was the article sold initially? एक वस्तु को एक निश्चित मूल्य पर बेचा गया, यदि इसे उस मूल्य के चार बटे पाँच पर बेचा जाता तो टेन परसेंट की हानि होती। प्रारंभ में वस्तु को कितने लाभ प्रतिशत पर बेचा गया था, ये आपसे पूछा गया। पहले जो सेलिंग प्राइस थी, ठीक है, पहले जो सेलिंग प्राइस थी वो कितनी थी, आप कहेंगे पाँच, और अभी जो सेलिंग प्राइस है हाँ बिल्कुल सही है भाई आपका आंसर, ठीक है। यहाँ पर यदि इसे उस मूल्य पर बेचा जाता है, ठीक है, उस मूल्य पर बेचा जाता है, यानी कि एस पी इंटू कितना है, फोर बाई फाइव है, ठीक है। तो पहले जो मूल्य था वो कितना था, एस पी का पाँच है, और अब जो घटके हो गया है वो कितना हो गया है, चार हो गया है, ठीक है। चलो ये कह रहा है उस मूल्य उस मूल्य उस मूल्य के फोर बाई फाइव पर बेचा जाता है तो दस प्रतिशत की हानि होती है। टेन परसेंट होता है कितना है, तो आप कहेंगे जो टेन परसेंट होता है वो होता है एक बटे दस होता है, यानी कि दस से कितना हो गया है, नौ हो गया। दस से कितना हो गया है बेटा, नौ हो गया है। यानी कि हम कह सकते हैं कि कि ये फोर की वैल्यू कितनी है, नाइन है, और यहाँ पर टेन की वैल्यू हमसे पूछी गई है, ठीक है। यहाँ पर ये जो है फोर की वैल्यू हमारे पास नाइन है और टेन की वैल्यू हमसे पूछी गई है। अब यहाँ पर या तो आप लोग इसको सोल्व करो, ठीक है, ये हाँ, ये क्या आएगा, कॉस्ट प्राइस आएगा और ये सेलिंग प्राइस है। तो यहाँ से प्रॉफिट या लॉस हम लोग कैसे निकालते हैं, कॉस्ट प्राइस होना चाहिए, सेलिंग प्राइस होना चाहिए, ठीक है। हाँ देखते हैं भाई, ठीक है ना। तो आपको ये ऐसे सोल्व नहीं करना, मैंने आपको सिखा रखा है जब कभी भी हमें प्रॉफिट या लॉस चाहिए या फिर रेशियो, तो हम क्या करेंगे, इसका रेशियो बना लेंगे। कैसे, देखो ये एस पी और ये हो जाएगा सी पी, ठीक है। एस पी कितना है, पाँच है, और सी पी कितना हो जाएगा, फोर बाई नाइन, और मल्टीप्लाई में टेन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये कितनी बार कटेगा, पाँच से दो बार, ठीक है। तो यहाँ से एस पी कितना आ जाएगा, नौ, और सी पी कितना आ जाएगा, चार दूनी आठ। अब सभी एक बात बताओ, आठ की वस्तु को अगर आप लोग नौ रुपये में बेच रहे हैं तो कितने का प्रॉफिट हो रहा है, आप कहेंगे एक का। कितने पर, हमेशा जो प्रॉफिट और लॉस है वो हमेशा किस पर निकाला जाता है, कॉस्ट प्राइस पर, ठीक है, यानी कि क्रय मूल्य पर। तो यहाँ से आंसर कितना आ जाएगा, यहाँ से आंसर आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, सी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कल भी मैंने आपको ये ऐसे क्वेश्चन करवाया था, ठीक है। देखो, in a school there were one five five four students and the ratio of the number of the boys and girls was four ratio three. एक विद्यालय में पंद्रह सौ चौवन विद्यार्थी थे और लड़कों और लड़कियों की जो संख्या का अनुपात है वो फोर रेशियो थ्री था, ठीक है।
कुछ दिनों बाद after few days thirty girls join the school but few boys left. As a result the ratio of the boys and girls become seven ratio six. ठीक है, तो आपसे पूछा गया है the number of boys who left the school is. ठीक है, समझो यहाँ पर बॉयज है और गर्ल्स है, बॉयज है और गर्ल्स है, और टोटल जो स्टूडेंट्स है वो कितने हैं, वन फाइव फाइव फोर है। ये क्या है, टोटल स्टूडेंट्स है, और इनका जो रेशियो है वो है फोर रेशियो थ्री है, फोर और रेशियो कितना है, थ्री है। ठीक है, चलो कोई दिक्कत है नहीं। यहाँ पर क्या वन फाइव फाइव फोर को क्या आप लोग फोर रेशियो थ्री में डिवाइड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर बॉयज हम लोग निकालना चाहे तो ये हो जाएगा पंद्रह सौ चौवन, टोटल के नीचे रेशियो का टोटल चार और तीन कितना हो जाएगा सात, और मल्टीप्लाई किससे कर देंगे चार से, तो ये कितनी बार कटेगा सात दूनी चौदह, फिर सात दूनी चौदह, फिर सात दूनी चौदह, तो two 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 triple two triple two into four करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा कितना आ जाएगा एट एट और एट, कितना आ जाएगा ट्रिपल एट आ जाएगा। ठीक है, और यहाँ से मुझे किसके लिए चाहिए, गर्ल्स के लिए, तो किससे मल्टीप्लाई कर दूंगा थ्री से, तो यहाँ पर आ जाएगा ट्रिपल सिक्स। ठीक है, कितना आ जाएगा ट्रिपल सिक्स आ जाएगा। हाँ देखते हैं भाई। ठीक है, कुछ दिन बाद तीस लड़कियों ने विद्यालय में प्रवेश लिया, कुछ दिन बाद है तीस गर्ल्स आ गई है, चलिए तीस गर्ल्स आ गई है। ठीक है, तीस गर्ल्स आ गई है, और जो रेशियो है वो कितना हो गया है सेवन रेशियो सिक्स हो गया। ठीक है, यहाँ से गर्ल्स, यहाँ पर बॉयज माइनस हो गए और इसमें गर्ल्स आ गए, तो यहाँ से ये जो सिक्स की वैल्यू है ये कितनी हो जाएगी, छः सौ छियासठ तो पहले थे और तीस ये है, तो ये हो जाएगा छः सौ छियानवे। ठीक है, कितना हो जाएगा छः की वैल्यू कितना हो जाएगा छः सौ छियानवे। हमें सात की वैल्यू चाहिए, तो हम कह सकते हैं क्या कि सिक्स नाइन सिक्स है, ये किसकी वैल्यू है सिक्स की, और हमें सेवन की वैल्यू चाहिए, तो सिक्स से कितनी बार कटेगा सिक्स एकम सिक्स, छः एकम छः, और यहाँ पर छः एकम छः, छः छः छत्तीस। ठीक है, तो एक सौ सो एक सौ सोलह इंटू सात, तो ये कितना हो जाएगा छः सात बयालीस। ठीक है, छः सात बयालीस, सात और चार ग्यारह, सात और चार ग्यारह और सात और एक आठ, यानी कि ये हो जाएगा आठ सौ बारह। ठीक है, अब एक बात बताओ, पहले जो स्टूडेंट थे, पहले जो बॉयज़ थे वो आठ सौ अट्ठासी थे और अभी जो बॉयज़ है वो कितना है, तो आप कहेंगे आठ सौ बारह है। तो यहाँ से आठ सौ अट्ठासी में से अगर आठ सौ बारह जाएगा तो आंसर कितना आ जाएगा, क्या सेवेंटी सिक्स आएगा? और आंसर सेवेंटी सिक्स ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। देखो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ कि जो एसआई का फॉर्मूला होता है साधारण ब्याज का, वो होता है P into R into T upon hundred. ठीक है, ओके। और कभी अगर आपको यहाँ से रेट चाहिए तो क्या कर दोगे आप लोग, हंड्रेड इंटू एस आई, और अपॉन में रेट चाहिए तो P into T से हम लोग इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, और कभी अगर आपको यहाँ से प्रिंसिपल चाहिए तो आप निकाल देंगे हंड्रेड इंटू एस आई अपॉन में अगर आपको प्रिंसिपल चाहिए तो रेट इंटू टाइम से आप लोग इसको मल्टीप्लाई कर दोगे। ठीक है, और कभी अगर आपको यहाँ से पी आर अगर टाइम चाहिए तो क्या कर लोगे, हंड्रेड इंटू एस आई और अपॉन में टाइम के लिए किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, पी इंटू are से आप लोग मल्टीप्लाई कर दोगे। ठीक है, चलो अब देखिएगा आपको दिया गया है a sum of money becomes seventy nine upon sixteen times of itself in thirty five years at rate percent of S I, what is value of R. आपसे रेट पूछा गया, रेट पूछा गया है यानी कि रेट परसेंटेज आपसे पूछा गया है, यानी कि ये आपसे पूछा गया है। समझिएगा ध्यान से, यहाँ पर जो है साधारण ब्याज की दर पर पैंतीस वर्षों में स्वयं का सेवेंटी नाइन अपॉन सिक्सटीन, यहाँ पर ये जो सेवेंटी नाइन अपॉन सिक्सटीन है ये नीचे वाले को हमेशा और हमेशा आप लोग प्रिंसिपल मानेंगे। क्या मानोगे, प्रिंसिपल मानोगे, मूलधन मानोगे। ठीक है, इसको आप सभी को हमेशा और हमेशा क्या मानोगे, इस नीचे वाली वैल्यू को आपको प्रिंसिपल मानना है यानी कि मूलधन मानना है। तो यहाँ पर जो प्रिंसिपल है वो कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे प्रिंसिपल है यहाँ पर सोलह, और ये जो ऊपर वाली यानी कि जो हो जाती है, ठीक है, इतना बढ़कर हो जाती है, इसका मतलब वो मूलधन है। तो मूलधन कितना है, तो आप कहेंगे यहाँ पर है सेवेंटी नाइन है।
कितना है? 79 है। 79 क्या है यहाँ पर? अमाउंट है मिश्रधन, यानी कि इतना हो जाता, बढ़कर हो जाता है, यानी कि क्या है? मिश्रधन है, अमाउंट है। ठीक है, अब सभी बच्चे एक बात बताओ, यहाँ से जो एसआई होगा वो क्या होगा? तो आप कहेंगे जो एसआई हो जाएगा वो अमाउंट में से प्रिंसिपल को माइनस कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे 63 हो जाएगा। ठीक है, टाइम कितना है आपके पास में? आप कहेंगे 35 ईयर। आप लोगों को यहाँ से रेट निकालनी है, चलिए सोल्व करो, आंसर दो। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग रेट कैसे निकालोगे? आपको रेट का फॉर्मूला पता है, हंड्रेड, यहाँ पर हंड्रेड इंटू एस आई कितना है साधारण ब्याज, आप कहेंगे 63 है। ठीक है, 63 है अपॉन में हंड्रेड इंटू एस आई हो गया पी, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल यानी मूलधन कितना है 16 है, और यहाँ से आपको रेट परसेंटेज बराबर है ना। ठीक है, प्रिंसिपल कितना है 16 है और टाइम है कितना, आप कहेंगे 35 ईयर है। सोल्व करते हैं इसको। इसको अगर मैं आ, सात से काटता हूँ तो ये नाइन टाइम्स आएगा, नाइन सेवन सिक्सटी थ्री, और ये कितने टाइम्स आएगा फाइव टाइम्स। ठीक है, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। ठीक है, ये कितने टाइम्स आएगा फाइव से, ये ट्वेंटी टाइम्स आएगा, और यहाँ से ये ट्वेंटी फोर से कितने टाइम्स आएगा फाइव टाइम्स, और ये जाएगा यहाँ पर फोर टाइम्स। तो यहाँ पर जो रिजल्ट आएगा ये आ जाएगा नौ पंजे पैंतालीस बटे चार, और पैंतालीस बटे चार कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे ग्यारह चौकने चौवालीस हो जाएंगे। ठीक है, और चार दूनी आठ और चार पंजे बीस। ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर आया क्या किसी का? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बी आपके क्वेश्चन का एकदम सही जवाब होगा। आगे बढ़े हम लोग। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अब देखो ये रेंज का क्वेश्चन आ गया है और ये रेंज का हर टाइप का क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर टेन और ट्वेंटी, तो इन दोनों के बीच का जो वो आएगा वो कितनी आ जाएगी, तो यहाँ पर जो टेन और ट्वेंटी इन दोनों के जो बीच का मार्क्स आएगा वो आ जाएगा फिफ्टीन। ठीक है, और इन दोनों के बीच एटी और नाइन्टी, आप कहेंगे इन दोनों के बीच आ जाएगा एटी फाइव आ जाएगा। ठीक है, तो हमें कुछ नहीं करना होता है रेंज में। रेंज में हम इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं, तो इन दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा एटी फाइव और फिफ्टीन, तो आप कहेंगे एटी फाइव माइनस के फिफ्टीन हो जाएगा यहाँ पर।
और आपसे क्या पूछा गया है, आपसे कोफिशिएंट पूछा गया। कोफिशिएंट यानी कि दोनों का डिफरेंस लेना है ऊपर और नीचे दोनों का सम लेना है। तो ये नीचे सम कितना आ जाएगा, 85 प्लस के 15, ठीक है। तो यहाँ से कितना आ जाएगा, आप कहेंगे 85 में से 15 जाएगा तो 70 अपॉन में 85 प्लस के 15 100, तो 0 से 0, आंसर कितना आ जाएगा 0 पॉइंट में 7। 0.7 आपके क्वेश्चन का एकदम सही जवाब आएगा, ठीक है ना। ठीक है, रेंज में अगर रेंज ही पूछता आपसे तो इन दोनों का डिफरेंस ही लेते हैं हम लोग, लेकिन कोफिशिएंट पूछा है, परास गुणांक पूछा है। गुणांक का मतलब यह है कि ऊपर दोनों का डिफरेंस लेते हैं और नीचे दोनों का सम लेते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। देखो सेक थीटा को आप लोग क्या लिख सकते हो, सेक स्क्वायर थीटा को आप लोग लिख सकते हो वन प्लस के टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। सेक स्क्वायर थीटा को आप लोग क्या लिख सकते हो, टेन स्क्वायर थीटा आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। और यहाँ से यदि मैं सेक की पावर सिक्स थीटा की बात करूँ तो आप लोग इसको क्या लिख सकते हो, आप कहेंगे वन प्लस के टेन स्क्वायर थीटा और इसका आप लोग क्यूब कर दोगे। बताओ सही है क्या, ठीक है। देखिएगा आपसे क्या पूछा गया, रूट में एक्स स्क्वायर माइनस के वाई स्क्वायर की वैल्यू पूछा गया। सेक की पावर सिक्स थीटा इक्वल में tan x theta plus three tan y theta sec y theta plus one और आपसे x square minus y square root में पूछा गया है। कैसे सोल्व कर पाओगे?
देखो यहाँ से, यहाँ पर सेक की पावर सिक्स थीटा है, ठीक है, क्या है, सेक की पावर सिक्स थीटा। तो सेक की पावर सिक्स थीटा को आप लोग क्या लिख सकते हैं, आप कहेंगे यहाँ पर one plus tan square theta का हम लोग क्यूब लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, वन प्लस के टेन स्क्वायर थीटा और इसका हम लोग क्यूब लिख सकते हैं। बताओ सही है क्या? ठीक है, जब आप इसको सोल्व करेंगे तो इसको सेक थीटा, सेक की पावर सिक्स थीटा भी आप लोग लिख सकते हैं। एक जो फॉर्मूला होता है वो होता है ए प्लस बी का क्यूब, ए प्लस बी का क्यूब, वो क्या होता है बेटा, ए क्यूब प्लस के थ्री ए बी प्लस के A plus three A B, ठीक है, और मल्टीप्लाई में ए प्लस बी, ठीक है, A cube plus three A B, A plus B और प्लस का होता है बी क्यूब। ओके, चलो तो यहाँ से ए क्यूब की वैल्यू क्या है यहाँ पर, इसको हमें इस फॉर्मेट में इक्वल करना है, ठीक है। तो पहले मैं बी का क्यूब लेता हूँ, तो बी की वैल्यू है कितनी यहाँ पर, आप कहेंगे टेन स्क्वायर थीटा है। तो टेन स्क्वायर थीटा का जब आप लोग यहाँ पर क्यूब करोगे तो ये हो जाएगा टेन की power six theta, okay, plus के थ्री और ए बी की वैल्यू क्या है यहाँ पर वन और इंटू टेन स्क्वायर थीटा, तो इसको थ्री टेन स्क्वायर थीटा लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। और A plus B, A plus B क्या है यहाँ पर one plus tan square theta है, और A one plus tan square theta को क्या लिख सकता हूँ मैं, सेक स्क्वायर थीटा लिख सकता हूँ। ओके, ए प्लस बी और प्लस के यहाँ पर बी, और बी की वैल्यू यहाँ पर क्या है, वन है। चलो अब हमें यहाँ पर कंपेयर करना है, तो टेन एक्स थीटा, एक्स यहाँ पर टेन एक्स थीटा, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, यहाँ पर एक्स है और यहाँ पर सिक्स है, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर सिक्स, ठीक है। यहाँ पर वाई है three ten y, three ten और वाई के स्थान पर है यहाँ पर टू है, ठीक है। तो वाई के वाई क्या आ जाएगी वैल्यू, यहाँ पर आ जाएगा टू आ जाएगा। आपसे कुछ नहीं पूछा, इसका रूट पूछा है, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर यानी कि छः का स्क्वायर माइनस का टू का स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा छत्तीस माइनस के चार यानी कि रूट में बत्तीस। रूट में जो बत्तीस है इसको आप लोग क्या लिख सकते हो, तो आप कहेंगे रूट में बत्तीस को हम लोग फोर रूट टू भी लिख सकते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, बी।
बी आपके क्वेश्चन का एकदम सही जवाब होगा। ठीक है, आज की क्लास का हमारा लास्ट क्वेश्चन है और टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। A alone can complete a task in ten days. A अकेले किसी काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। And B work together for three days. A and B work together for three days after which C replaced B. A was fifty four, fifty percent more efficient than C. A was fifty percent more efficient than C. ठीक है, यानी कि ए सी से फिफ्टी परसेंट अधिक इफिशियंट है, कार्यकुशल है। ठीक है, after A and C had work together for three days, thirty percent of the task was incomplete. ठीक है, in approximately, in approximately how many days can B complete the entire task, ये आपसे पूछा गया। एकदम आसान क्वेश्चन है, समझिएगा ध्यान से। ए अकेले किसी काम को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए एवं बी ने तीन दिन एक साथ काम किया और उसके बाद बी को सी ने प्रतिस्थापित कर दिया। देखिएगा यहाँ पर ये टोटल काम है। ठीक है, यहाँ पर जो है पहले ए प्लस बी ने काम किया है और ए प्लस बी ने कितने दिन काम किया है, तीन दिन काम किया है। ठीक है, ए एवं बी ने तीन दिन एक साथ कार्य किया, मैंने यहाँ पर तीन दिन लिख लिया, जिसके बाद बी को सी ने इस, अ, रिप्लेस कर दिया, यानी कि अब बी तो चला गया, अब कौन आ गया है, ए प्लस सी। ए के साथ कौन जुड़ गया है, सी जुड़ गया। और ए और सी ने तीन दिन काम किया है। ए और सी ने कितने दिन काम किया है, तीन दिन काम किया है। ठीक है, यहाँ पर अब यहाँ पर जो है ए अकेले किसी काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। ए अकेले किसी कार्य को दस दिन में पूरा कर सकते हैं। ठीक है, और फिर कह रहा है कि ए सी से फिफ्टी परसेंट अधिक इफिशियंट है। यहाँ पर ए और यहाँ पर है सी। ठीक है, तो यहाँ पर ए, ए सी से अधिक है, ए सी से अधिक है, इसका मतलब यदि सी सौ है तो ए कितना है, आप कहेंगे एक सौ पचास है।
ठीक है, यहाँ से रेशियो निकाल लेते हैं। तो यहाँ से रेशियो पचास से काट दो इसको, तो पचास से ये तीन बार और पचास से ये दो बार। क्या आप सभी लोगों को पता है क्या हम लोग टोटल वर्क कैसे निकालते हैं? आप कहेंगे total work, total time into efficiency. तो टोटल टाइम है हमारे पास कितना है, टेन डेज है, इफिशियंसी तीन है। ठीक है, तो यदि ए का ए के ए का जो काम है यानी कि ए का जो टाइम है वो दस दिन है, तो यहाँ से सी का जो टाइम है वो कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे दस इंटू तीन, यहाँ से दस इंटू तीन, ये तो टोटल वर्क हो गया। हमें किसका चाहिए, सी का चाहिए, तो सी का यहाँ पर कितना आ जाएगा, पाँच से, तो यहाँ से आ जाएगा फिफ्टीन डेज। ठीक है, यहाँ से सी का जो टाइम है वो कितना आ जाएगा, फिफ्टीन डेज आ जाएगा। अब सबसे पहले जो हमारा काम होता है वो होता है बेटा एलसीएम। टेन और फिफ्टीन डेज का एलसीएम हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर थर्टी, कितना आ जाएगा, तीस एलसीएम आ जाएगा। तो इसकी इफिशियंसी कितनी आ जाएगी, तीन, और सी की इफिशियंसी कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। ठीक है, चलो सही है। ए व सी के तीन दिन काम करने के बाद तेरह परसेंट काम है वो अपूर्ण था, यानी कि इनकम्प्लीट था। तो इनकम्प्लीट था तेरह परसेंट काम तीस का। ठीक है, तो कंप्लीट काम कितना रहा होगा, आप कहेंगे तीस को एटी सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि तेरह तो इनकम्प्लीट है, तो कंप्लीट कितना रहा होगा, एटी सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, और यहाँ पर जीरो और जीरो, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सात इक्कीस, आठ तीन चौबीस और दो छब्बीस, यानी कि छब्बीस पॉइंट एक यूनिट काम है वो कंप्लीट किया था किसने, ए ने, बी ने और सी ने। ठीक है, ओके। अब यहाँ से अगर मैं ए का वर्क निकालूं तो ए ने कितना वर्क किया है, तो आप कहेंगे ए ने जो वर्क किया है वो ए की स्पीड कितनी थी, आप कहेंगे तीन यूनिट। ठीक है, और कितने दिन तक काम किया है, तो आप कहेंगे ए ने ए प्लस बी के साथ किया है तीन दिन और ए प्लस सी के साथ किया है तीन दिन, यानी कि टोटल छः दिन काम किया है। तो इसने कितने यूनिट काम कर लिया है, अठारह यूनिट काम कर लिया। या फिर ऐसे समझो इसको, आपसे किसकी वैल्यू पूछा है, बी की वैल्यू, है ना। तो आप क्या करेंगे, पहले तो ए का वर्क निकालो, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू सिक्स प्लस के बी का, बी ने कितना कितने दिन काम किया, आप कहेंगे थ्री, और कितनी इफिशियंसी से पता नहीं, प्लस के यहाँ पर सी की जो इफिशियंसी वो कितनी है, दो है, और सी ने टोटल कितने दिन काम किया है, तीन दिन किया है। और ये जो टोटल इसके बराबर टोटल वर्क है, और ये किसके बराबर है, छब्बीस पॉइंट एक के बराबर है। ठीक है, अब यहाँ से आप क्या करोगे, ये छत्ती अठारह और अठारह और छः चौबीस, ठीक है। तो थ्री एक्स इक्वल में जब आप इसमें से चौबीस माइनस करोगे तो ये आएगा टू पॉइंट वन, ठीक है, बी के लिए। तो जो बी की इफिशियंसी आएगी वो आ जाएगी टू पॉइंट वन और अपॉन में थ्री। तो यहाँ से जो बी की इफिशियंसी आएगी वो कितनी आ जाएगी बेटा, तो वो आ जाएगी जीरो पॉइंट सेवन आ जाएगी। अब आपके पास इफिशियंसी आ गई है, ठीक है, टोटल वर्क भी है, तो क्या आप लोग टाइम निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आप क्या करोगे, बी के लिए पूछा है तो बी के लिए टोटल वर्क है कितना, आप कहेंगे तीस, और तीस में किससे भाग दे देंगे, इफिशियंसी से, तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है। ये पॉइंट हटेगा, ये जीरो लग जाएगा, तो यहाँ से आंसर कितना आ जाएगा, सात तीन इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस, ठीक है, बचे दो, सात दूनी चौदह, ठीक है, बचे छः, आठ सात छप्पन, बचे कितने चार, और सात पंजे पैंतीस, बयालीस पॉइंट पिचासी के समथिंग। तो आपका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा फोर्टी थ्री आ जाएगा बेटा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है, कंसेप्ट क्लियर करने वाला था। क्या समझ पाए हैं सभी बच्चे? तो ये थी आज की हमारी क्लास। उम्मीद करते हैं सभी बच्चे अच्छे से समझ पाए होंगे। मिलते हैं आपसे कल कितने बजे, पाँच बजे। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care. और इसकी जो विद सॉल्यूशन पीडीएफ है ये आपको एक, ऐसे कैसे class24 के एप्लीकेशन पर आपको मिल जाती है, ठीक है। कोई भी बच्चा अगर नया है तो मेरे फर्स्ट वाले मॉक टेस्ट से आप लोग क्लास देखना स्टार्ट कर दो और नोट्स भी बना लो, क्योंकि हम लोग टाइप वाइज और सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ रहे हैं, ठीक है। आज की ये टाइम एंड वर्क का यानी कि टाइप नंबर कौन सा है, आज हमारी क्लास नंबर थी फिफ्टी फोर, ठीक है। तो टाइप तो खैर बढ़ेगा ही, लेवल तो बढ़ेगा ही, ठीक है, लेकिन ये वो क्वेश्चन है जो आपको मेंस में भी टक्कर देंगे, ठीक है। चलिए, और यहाँ पर प्री और मेंस दोनों को हम लोग साथ में लेके चल रहे हैं। क्लास अच्छी लगी हो तो आप लोग ऑफलाइन कमेंट ज़रूर किया करो। मैं आप सभी के ऑफलाइन कमेंट पढ़ता हूँ और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है जब आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं, ठीक है। कल भी दो चार बच्चों ने किया था, अच्छा लगा। आज भी मुझे उम्मीद है आप सभी बच्चे ऑफलाइन कमेंट करेंगे, ठीक है। देखो क्वेश्चंस आए ना, उसको समझने की आप लोग कोशिश किया करो, ठीक है ना। अगर आप लोग ये क्वेश्चन अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो ऑब्वियस बात है कि आपको प्रॉब्लम होगी, लेकिन जब आप इसी क्वेश्चन को दो तीन बार करोगे, ठीक है, दो तीन बार आप लोग इस क्लास को देखोगे तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई प्रॉब्लम रहेगी, ठीक है।
चलिए मैं लेता हूं आपसे विदा, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.